नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल AKB media में एक बार फिर से। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे बॉलीवुड और साउथ फिल्मों की कुछ लेटेस्ट अपडेट के बारे में। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं, देखते रहिएगा पूरा वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले अगर बात करें salman khan की मच अवेटेड फिल्म राधे के बारे में, तो राधे फिल्म का फर्स्ट सॉन्ग सिटी मार, सेकंड सॉन्ग दिल दे दिया पहले ही रिलीज हो चुके थे, लेकिन दोस्तों फाइनली राधे फिल्म का जो टाइटल ट्रैक है वो आज रिलीज कर दिया गया है। और ईमानदारी से कहा जाए दोस्तों तो राधे का जो टाइटल ट्रैक है वो पहले दो गानों के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। फिर चाहे इस गाने के लिरिक्स हो, म्यूजिक हो या फिर वीडियो हो, सभी कुछ पहले दो गानों से काफ़ी बढ़िया लग रहा है। Radhe title track में salman khan का स्वैग, दिशा पटानी का डांस और दोनों के लुक काफ़ी ज़्यादा लाजवाब है। यहाँ पे अगर राधे की टीम Radhe title track को सीटी मार और दिल दे दिया के पहले रिलीज करती तो शायद ये गाना और भी ज़्यादा बड़ा हिट हो सकता था और राधे का जो बज़ है वो सिर्फ राधे का टाइटल ट्रैक ही काफ़ी ज़्यादा बढ़ा सकता था। लेकिन दोस्तों फाइनली राधे का टाइटल ट्रैक लेट रिलीज हुआ, पर ये वाला गाना आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। अगर अभी तक आपने राधे का टाइटल ट्रैक वीडियो नहीं देखा तो जी म्यूजिक के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर Radhe title track आपको देखने को मिल जाएगा। एक बार इस गाने को देखना, गाना काफ़ी बढ़िया है। वही दोस्तों दूसरी अपडेट है सुपरस्टार mahesh babu की अपकमिंग फिल्म को लेकर। जी हाँ दोस्तों, आज से तीन चार दिन पहले मैंने एक वीडियो में आपको बताया था कि सुपरस्टार mahesh babu ने उनके करियर के अट्ठाईसवें नंबर के फिल्म का अनाउंसमेंट कर दिया है, जिस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे Trivikram Srinivas और mahesh babu की यह फिल्म दो हज़ार बाईस के समर में रिलीज होगी। लेकिन दोस्तों जब mahesh babu के अट्ठाईसवें नंबर फिल्म का अनाउंसमेंट हुआ था तब सिर्फ दो बातें पता थी कि फिल्म के डायरेक्टर है Trivikram Srinivas और फिल्म को हीरो है mahesh babu. लेकिन दोस्तों अब mahesh babu की फिल्म से जुड़ी एक बड़ी अपडेट यह आ रही है कि mahesh babu की फिल्म में उनके साथ हीरोइन हमें देखने को मिल सकती है Jahnvi Kapoor. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे त्रिविक्रम सर चाहते हैं कि Jahnvi Kapoor और mahesh babu की जोड़ी S S M B twenty eight में नजर आए। हालांकि दोस्तों कुछ खबरें ऐसी भी आ रही है कि S S M B twenty eight यानी कि mahesh babu के अट्ठाईसवें नंबर के फिल्म में या तो पूजा हेगड़े हीरोइन हो सकती है या फिर Jahnvi Kapoor. हालांकि दोस्तों पूजा हेगड़े के साथ भी mahesh babu की जोड़ी पहले ही सुपरहिट हो चुकी है, लेकिन ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि Jahnvi Kapoor और mahesh babu की जोड़ी क्या कमाल करती है। हालांकि कुछ भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट होती है तो मैं आपको अगले वीडियोस में जरूर बताऊंगा। वही दोस्तों आज की तीसरी अपडेट है Vijay Deverakonda की फिल्म liger को लेकर। liger जिस फिल्म को डायरेक्ट किया है पुरी जगन्नाथ ने और इस फिल्म में Vijay Deverakonda के साथ हमें देखने को मिलेगी Ananya Pandey. तो दोस्तों आपको बता दें कि पैन इंडिया फिल्म liger जिस फिल्म का फर्स्ट लुक पोस्टर और रिलीज डेट आज से दो तीन महीने पहले अनाउंस हुई थी, लेकिन दोस्तों अब आप तैयार हो जाइए, liger फिल्म का जो फर्स्ट टीजर है वो बहुत ही जल्द रिलीज होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि liger फिल्म के जो मेन लीड एक्टर है Vijay Deverakonda, उनका जन्मदिन है 9 मई को, तो 9 मई के दिन liger फिल्म का टीजर liger फिल्म की टीम की तरफ से रिलीज किया जा सकता है। तो अब देखते हैं दोस्तों Vijay Deverakonda के पैन इंडिया फिल्म liger का टीजर किस तरह का होता है। और फिल्म के फर्स्ट लुक पोस्टर ने तो कोई खास ज़्यादा बज़ नहीं बनाया था, लेकिन liger का टीजर नॉर्थ इंडियंस के बीच में फिल्म का कोई बज़ बना पाता है या नहीं। वही दोस्तों आज की चौथी अपडेट है masa Maharaja ravi teja के फिल्म खिलाड़ी को लेकर। जी हाँ दोस्तों, रवि तेजा सर की फिल्म खिलाड़ी, जो फिल्म पहले रिलीज होने वाली थी 28 मई को, इस फिल्म के अभी तक दो टीजर भी रिलीज हो चुके हैं और लगभग सात से आठ नए पोस्टर भी आ चुके हैं। तो दोस्तों आपको बता दें कि जिस तरह कोरोना वायरस के सेकंड वेव में बॉलीवुड के कई फिल्में पोस्टपोन हुई है, वही कई पैन इंडिया फिल्में भी पोस्टपोन हो चुकी है। तो दोस्तों इसी लिस्ट में masa Maharaja ravi teja की फिल्म खिलाड़ी का नाम भी जुड़ चुका है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि masa Maharaja ravi teja की खिलाड़ी फिल्म जो कि पहले अट्ठाईस मई को रिलीज होने वाली थी, लेकिन कोरोना की सेकंड वेव को देखते हुए खिलाड़ी फिल्म के मेकर्स ने आज ही अनाउंस किया है कि खिलाड़ी फिल्म अब अट्ठाईस मई को रिलीज नहीं की जाएगी। अंदर से कुछ खबरें हैं कि शायद खिलाड़ी फिल्म को जून या जुलाई में रिलीज किया जा सकता है, लेकिन फिल्म की जो ऑफिशियल नई रिलीज डेट है उसका वेट करना होगा जब तक टीम खुद ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं करती। अब दोस्तों बात रवि तेजा की खिलाड़ी फिल्म की हुई है तो अब बॉलीवुड के खिलाड़ी की भी बात कर ही लेते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप सबको पता है कि Akshay kumar को पिछले दिनों कोरोना वायरस हो चुका था, लेकिन Akshay kumar ने कोरोना वायरस को हरा दिया और वापस Akshay kumar fit and fine हो चुके हैं। तो दोस्तों आपको बता दें कि Akshay kumar की फिल्म है जो बच्चन पांडे, जिस फिल्म में उनके साथ में हमें कृति सेनन और जैकलिन फर्नांडिस देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे बच्चन पांडे फिल्म से Akshay kumar का एक नया लुक रिवील हुआ है, जहां पे Akshay kumar और कोरियोग्राफर गणेश आचार्य साथ में खड़े हुए नजर आ रहे हैं। Akshay kumar इस नए लुक में काफी खतरनाक और काफी डेडली लग रहे हैं। आपको बता दें दोस्तों ये वाला जो नया लुक बच्चन पांडे फिल्म से रिवील हुआ है ये किसी सॉन्ग की शूटिंग के समय का है। वही दोस्तों आज के आखिरी अपडेट है स्टाइलिश स्टार allu arjun की फिल्म पुष्पा को लेकर। तो दोस्तों allu arjun के जन्मदिन के मौके पर पुष्पा फिल्म का टीजर रिलीज हुआ था और पुष्पा फिल्म का टीजर लोगों को काफी ज्यादा पसंद भी आया था। और पुष्पा के टीजर ने यूट्यूब पर वैसे तो कई रिकॉर्ड्स बना दिए, जैसे कि फास्टेस्ट वन मिलियन लाइक्स हासिल करने वाला तेलुगु टीजर और सबसे पहले फास्टेस्ट फिफ्टी मिलियन व्यूज हासिल करने वाला टीजर भी पुष्पा का बना था। लेकिन दोस्तों अब आपको बता दें कि allu arjun की फिल्म पुष्पा के टीजर पर टोटल साठ मिलियन व्यूज कंप्लीट हो चुके हैं और पुष्पा का टीजर तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री का पहला ऐसा टीजर है जिस टीजर पर साठ मिलियन व्यूज आ चुके हैं। तो दोस्तों यहाँ पे allu arjun की फिल्म पुष्पा का अभी सिर्फ एक टीजर रिलीज हुआ और टीजर ने ही यूट्यूब पर कई रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं।
अब उम्मीद करते हैं कि जब पुष्पा फिल्म का ट्रेलर आएगा, पुष्पा फिल्म जब खुद रिलीज होगी, तब पुष्पा फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर कुछ बड़े रिकॉर्ड जरूर बनाएगी। बता दें दोस्तों, पुष्पा फिल्म वैसे तो ये तेलुगु फिल्म है, लेकिन इस फिल्म को तेलुगु के अलावा Hindi डब और साथ ही साथ तमिल, मलयालम और कन्नड़ा में भी वर्ल्ड वाइड रिलीज किया जाना है। अब दोस्तों फिल्म की जो रिलीज डेट थी वो पहले तेरह अगस्त थी, लेकिन पुष्पा फिल्म की रिलीज डेट भी आगे बढ़ चुकी है और शायद पुष्पा फिल्म को अब इसी साल दिसंबर महीने में रिलीज किया जा सकता है। तो दोस्तों ये थे आज के कुछ खास अपडेट। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ मुझे इंस्टाग्राम पे जरूर फॉलो करें। मेरे इंस्टाग्राम का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।